जैस्री कृष्णा आई ये सुनते हैं आज एकादसी पर गीता का यह अध्यार स्री महादीर जी कहते हैं प्रिये गीता के वर्ण से संबंध रखने वाली कथा इवं विश्वरूप अध्याय की पावन महात्मे को स्रवड करो विशारनेत्रोवानी पार्वती इस अध्याय के महात्मे का पूरा पूरा वर्ण नहीं किया जा सकता इसके संबंध में सहस्त्रो कथाएं हैं उनमें से एग यहां कही जाती है क्रडिता नदी के चटपर मेहरकर नाम से विख्यार एक बहुत बड़ा नगर है उसके प्रकार चारक दिवारी और गोपुर द्वार बहुत उचे हैं वहां बड़ी बड़ी विश्राम साल आये हैं जिनमें सोने के खंभे सोभा दे रहे हैं उस नगर में स्रीमान शुखी सांत सदाचारी तथा जितेंद्रिय मनुश्यों का निवाश है वहां हात में साग नामक धनुसधारण करने वाले जगदीश्वर भगवान विश्रू बिराजमान है वे परंब्रम्हा के साकार स्वरूप है संसार के नेत्रों को जीवन प्रदान करने वाले हैं उनका गवरवपूर श्रीपिग्र भगवती लच्मी के नेत्र कमलोद्वा भगवान की वहजा की बामन अवतार की है, मेक की समान उनका स्यामवर्ड तथा कोमलाकरिती है, वच्छस्तलप स्रीवत्स का चिन्द शोभा पाता है, विक कमल और बनमाला से विभूसित हैं, अनेक प्रकार की आभूसरों से सुसोभी थो, भगवान, बामन, रत्न युप्सम उनकी सद्री से जान पड़ते हैं, पितांबर से उनकी स्याम विग्रह की कांती, ऐसी प्रतीत होती है, मानोच्चमक्ती हुई विजली से घिरा हुआ, इस निग्न मेग शुभा पा रहा हो, उन भगवान बामन का दर्शन करके, जीव जन्म इवं संचार के बंधन से वहाँ जगत के स्वामी करुडा सागर भगवान नर्शिंग का दर्शन करने से, मनुष्य साथ जन्मों के किये हुए घूल पाप से छुटकारा पा जाता है, जो मनुष्य मेखला में गरेश जी का दर्शन करता है, वह सदादुसकर विग्नों के भी पार हो जाता है, उसी म घड कर नगर में कोई स्रिष्ट ब्रामहर थे, जो ब्रमचर्य परायर ममता और अहंकार से रही, बेच सास्त्रों में प्रविर, जितेंद्रिय तथा भगवान वाशुदेव के सरडागर थे, उनका नाम सुनन्द था, प्रिये विश सारंग धनुस्धारण करने वाले भग परमानन, संदोहसी, पूर उत्तम ज्यानमै समाधि के द्वारा, इंद्रियों के अंतरमुख हो जाने के कारण, विन निश्चर, इस्थिती को प्राप्थ हो गय थे, और सदा जीवनमुक्त, योगी की इस्थिती में रहते थे, एक समय जब भ्रहस्पती सिंग, रासी में इ पहा योगी सुननने, गुदावरी तेथ की यात्रा अरम की, विक्रम स बिरस्तिर्थ, तारा तेथ, कपला संगम, अश्चतिर्थ, कपला द्वार, नर्शिंगवन, अंभिकापूरी, तथा कर अस्थान पर आजी छेत्रों में अस्थनान और दर्शन करते हुए, विबाह मं अंदक नामक नगर में आए, वहां उन्धोंने प्रतिक घर में जाकर अपने ठारने के लिए अस्थान मांगा, परंतु कहें भी उन्हें अस्थान नहीं मिला, अंत में गाउं के मुक्षिया ने उन्हें एक बहुत बड़ी धर्म साला दिखा दी, ब्रामर ने साथियों सहि उसके भीत जाकर राट में निवास किया, समेरा होने पर उन्होंने अपने को तो धन साला के बाहर पाया, किन्तु उनके और साथ ही नहीं दिखाई दिये, वे उन्हीं खोदने के लिए चले, इतने में ही ग्रामपाल मुक्षिया से उनकी भेठ हो गई, ग्रामपाल ने कहा, मुनिश्रेश, तुम सप्रकार से दिरगायु जान पड़ते हो, शवभाग्यसाली तथा पुंड्यवान पूशो में तुम सबसे पवित्र हो, तुम्हारे भीतर कोई लोकुत्तर प्रभाव बिदमान है, तुम्हारे साथ ही कहा गए और कैसे इस भवन से बाहर हुए, इसक तुम्हें किस महामंत्र का ग्यान है, किस बिद्या का आश्रे लेते हो, तथा किस देवता की रिया से तुम्हें अलवकिक सक्ती आ गई है, भगवान कृपा करके इस गाव में रहो, मैं तुम्हारी सबसेवा सुस्रुसा करूंगा, यो कहकर ग्रामपाल ने मुनिश्वर अपने गाव में ठहरा लिया, वह दिन रात बड़ी भक्ती से उनकी सेवा तहल करने लगा, जब साथ आट दिन बीथ गए, तब एक दिन प्रातर काला कर, वह बहुत दुखी हो, महात्मा के सामने रोने लगा, और बोला हाई, आज रात में राचस ने मुझ भागी हिन के ब भक्तिमान था, ग्राम पाल के इस प्रकाल कहने पर योगी सुननन ने पूछा, कहां है वह राचस, और किस प्रकाल उसने तुम्हारे पुत्र का भच्छड किया है, ग्राम पाल बोला, ब्रामन इस नगर में एक बड़ा भयंकर नर्भच्छी राचस रहता है, वह प्रति द ना कर इस नगर के मनुश्यों को खा लिया करता था तब एक दिन समस्त नगरवाश्यों ने मिलकर उसे प्रातना की राचस तुम हम सब लोगों की रच्छा करो हम तुम्हारे लिए भोजन की विवस्था किये देते हैं यहां बाहर के जो पथिक रात में आकर निद लेने लग उनको खा जाना इस प्रकार नागरिक मनुश्यों ने गाउं के मुझ मतलब मुखिया द्वारा इस धर्म साला में भेजे हुए पथिकों को ही राचस का आहार निशित किया अपने प्राडों की रच्छा के लिए ही उन्हें ऐसा करना पड़ा तुम भी अनिराहगीरों के सा इस घर में आकर सोय थे किन्दु राचस ने उन सबों को तो खा लिया केवल तुम्हे छोड दिया द्वी जुत्तम तुम में ऐसा क्या प्रभाव है इस बात को तुम्हे जानते हो इस समय मेरे पुत्र का एक मित्र आया था किन्दु मैं उसी पहचान न सका वह मेरे पुत्र को बहुत ही प्रिया था किन्दु अन्य रागीरों के साथ उसी भी मैंने उसी धर्म साला में भेद दिया मेरे पुत्र ने जब सुना कि मेरा मित्र भी उसमें प्रभेश कर गया है तब वहुषे वहां से ले आने के लिए गया परन्तु राचस ने उसी भी खा लिया आज सम मेरे मैंने बहुत दुखी होकर उस पिसात से बुचा ओ दुष्टात्मा तुने रात में मेरे पुत्र को भी खा लिया तुम्हारे पेट में पड़ा हुआ मेरा पुत्र जिससे जिवीत हो सके ऐसा कोई उपार यदि हो तो बता राचस ने कहा ग्राम पार धन साला के भीतर हु बन गया है वह मेरे उदर में जिस्प्रका जिवीत और रचित करा सकता है वह उपाई श्वयम विधाता ने ही कर दिया है जो ब्राम हर सदा गीता के ग्यारहवे अध्याय का पाठ करता हो उसके प्रभाव से मेरी मुक्ती होगी और मरे हुँआ को पुनह जीवन प्राप्त ह यहाँ कोई ब्राम हर रहते हैं जिनको मैंने एक दिन धर्म साली से बाहर कर दिया था वे निरंतर गीता के 11 अध्याय का जबकिया करते हैं इस अध्याय के मंत्र से साथ बार अभिमंत्रित करके यदि इवे मेरे उपर जलका शेटा दे तो निशन्य मेरा स्राप से उग्यार हो जाएगा इस प्रकारुस राशत का संदेश पाकर मैं तुम्हारे निकटाया हूँ ब्रामहर ने पूछा ग्रामपाल जो रात में सोई हुए मनुश्यों को खाता है वो प्रारी किस पाप से राचस हुआ है ग्रामपाल बोला ब्रामहर पहले इस गाव में कोई किसान ब्राम उसी समय एक तपस्वी कहीं से आ निकले जो उसे राही को बचाने के लिए दूर से ही दया दिखाते आ रहे थे गिद उस राही को खाकर आकास में उड़ गया तब तपस्वी ने कुपीध होकर उसकी साल से कहा ओ दूष्ठ हलवा है तुझे धिकार है तु बड़ा ही कठोर निर्दई है दूसरे की रच्छा से मुझ मोरकर केवल पेट पालने के धंधे में लगा है तेरा जीवन नश्ट प्राय है अरे जो चोर दाह वाले जीव सर सत्रु अबनी विष्ट जल गिद राचस भूत तथा बिताल आदि के द्वारा घायल हुए मनुस्यों की सक्ति होत के चंगुन में फसे हुए ब्रामर को छोडाने की चेश्टा नहीं करता वो घोर नरक में परता और पुनभेलियों की योनी में जन लेता है जो बन में मारे जाते हुए तथा गिद और ब्यागर की द्रिष्टी में पड़े हुए जीव की रच्छा के लिए छोडो छोडो क की पुखार करता है वो परमगती को प्राप्त होता है जो मनुश्य गउओं के रच्छा के लिए व्यागर भील तथा दुष्टराजाओं के हाथ से मारे जाते हैं वे भग्मान विश्रू के उस परमपत को पाते हैं जो योगियों के लिए भी दुरलव है सास्त रस्त्र मे पुर्ण्यवान पुरुष भी समय आने पर कुम्भी पाक नामक नरक में पकाया जाता है। तु राच्छ सोजा। आप से सुटकारा मिल जाएगा। यह करकर तपस्वी ब्रामः चले गए। और वह हलवाया राच्छ सोगया। अतह द्वीचर तुम चलो। और ग्यारहवे अध्याय से तेत के जलको अभिमंत्रीत करो। फिर अपने ही हाट से उस राच्छ के मस्तक पर उसे छुरक दो। ग्रामः पाल की यह सारी प्राटना सुनकर ब्रामः का हृदय कवडा से भराया। वे बहुत अच्छा कहकर उसकी साथ राच्छ के निकटाय। वे ब्रामः योगी थे। उन्होंने विशुरूप दर्सन नामक ग्यारहवे अध्याय से जलविमंत्रीत करके उस राच्छ के मस्तक पर दे मारा। गीता के ग्यारहवे अध्याय के प्रभावसी वह स्राब से मुक्त हो गया। उसने राच्छ दे का परित्या करके चतुर भुज रूप धारर कर लिया तथा उसने जिन सहस्त्रों पथिकों को भच्छर किया था। वे भी संख, चक्र एवं गदा धारर किये चतुर भुज हो गये। तक पस्चार वी सभी विमान आरुण हुए इतने मेही घ्रामपाल ने राचस से कहा निशाचर मेरा पुत्र कौन है उसे दिखाओ। उसके यो कहने पर दिप्य बुद्धिवाने राचस ने कहा ये जो तमाल के समान स्याम, चार हुजाधारी, मारिक्यमे मुकुट से सुसोभी तथा दिविमर्यों के बने हुए कुंडलों से अलंकृत है। हार पहने के कारण, जिनके कंधे मनोहर प्रतीत होते हैं, जो सोने के भुजबंदों से विभुसीत, कमर के समान नेतरवाले इस निग्ण रूप तथा हाथ में कमल लिये हुए हैं, और दिविवान पर बैठका दिवत्तों को प्राप्त हो चुके हैं, इनी को अपना पुत् देखा और उसे अपने घर ले जाना चाहा, यह देख उसका पुत्र हस पड़ा, और इस प्रकार कहने लगा, पुत्र बोला, ग्राम पाल, कई बार तुम भी मेरे पुत्र हो चुके हो, पहले मैं तुम्हारा पुत्र था, किन्तु अब देवता हो गया हो, इन ब्राभर गीता के प्रसाद से बैंकुंट धाम को जाओंगा, देखो यह निसाचर भी, चतुर्भुज को प्राप्थ हो गया है, ग्यारहवे अध्याय के महात्मे से, यह सब लोगों के साथ स्री विश्रु धाम को जा रहा है, अता तुम भी इन ब्राभर देशी गीता के ग्यारहव पूर्षो का संग सर्वता दुल्लव है, वह भी समय तुम्हे प्राप्थ है, अता अपना भिष्ट सिद्ध करो, धन, भो, दान, यग्य, तपस्या और पूर्व कर्मों से क्या लेना है, विश्रु पाध्याय के पार से ही परमकल्यार की प्राप्ती हो जाती है, पूरा नन संदोर्ष्वरू उप्सिलकिष्ट नामक ब्रह्मा के मुक्से, कुरू छेतर में अपने मित्र अरजुन के प्रती जो अमरित में उप्देश निकला था, वही स्री विश्रु का परमतात्विक रूप है, तुम उसी का चिंतन करो, वह मोच के लिए प्रसिद्र सायन है, संस स्री महादीर जी कहते हैं, यो कहकर वह सबके साथ परमधाम को चला गया, तब ग्रामपाल ने ब्रामः के रुक से उस अध्याय को पढ़ा, फिर वे दोनों ही उसके महाद में से विश्रुधाम को चले गए, पारवती इस प्रकार तुम्हें ग्यारहमे अध्याय भागवत गीता की कथा सुना आई है,